हार्दिक स्वागत करता हूं। हम हैं एग्जामपुर कलम से क्रांति। तो चलिए बच्चा, एक अभी खबर खबर उड़ रही है, इकतालीस हजार, इकतालीस हजार, इकतालीस हजार पद आ रहे हैं। ये खबर कैसे उड़ी कि अगर जैसे हम लोग एक डालें यूपी कांस्टेबल, तो देखो ये ना, ये व्यूज लपेटने की तरीका है, लेकर पेपर से और जितने भी होते हैं, जितने भी होते हैं, अगर मैंने इस पे डाला ना इकतालीस हजार दो सौ तेईस कुछ करके, मैंने डाला लाइव हिंदुस्तान, तो इन सब न्यूज व्यूज वालों के क्या होते हैं, कैसे काम हो जाए देखना। ओ देखो आएगा अभी दो सौ तीस, चलो मैं इकतालीस को हटाता हूं अभी, क्योंकि मैंने आज सुबह ही पढ़ी थी इस पे, तो इसको हटाता हूं, तो देखता हूं हटाने के बाद में क्या आता है। तो मैं तुम्हें कुछ दिखाना चाह रहा था, इसको ऐसे कर दो, अंतर कर दो, फिर तुम्हें पता चलेगा कि लोग करते कैसे, बनाते कैसे हैं। तो ये नहीं आ रहा क्या, रुको तो मैं उसको लिंक को देता हूं, एक लिंक आपको दिखाऊंगा, फिर उस लिंक से आपको मैं बहुत सारी चीजें बताऊंगा। एक मिनट मुझे दे दो, ओनली वन मिनट, ठीक है। मैं इस लिंक को भेज दूं ईमेल पे, मैं सोचा यहीं खुल जाएगा, इसलिए मैंने पहले ना भेजा था। फिर आपको बहुत बढ़िया बढ़िया चीज बताऊंगा। तो जैसा कि आप सभी जानते हैं, टेंडर की प्रक्रिया चल रही है। तो टेंडर की प्रक्रिया किसके लिए चल रही है? टेंडर की प्रक्रिया छब्बीस हजार तीन सौ बयासी पदों के लिए चल रही है। कितने पदों के लिए? छब्बीस हजार तीन सौ बयासी पदों के लिए चल रही है। अभी जो छब्बीस हजार तीन सौ बयासी पदों के लिए टेंडर की प्रक्रिया चल रही है, पंद्रह मार्च इसके टेंडर भरने की डेट है, लास्ट डेट। और पंद्रह मार्च एक बार इसके टेंडर डेट आ जाती है तो आपके पंद्रह एक दिन लगते हैं वेबसाइट और सारा सिस्टम मजबूत करने में। और पंद्रह दिन के अंदर ये क्या जाता है, पंद्रह दिन के अंदर, ठीक है। ये देखो, तो इन्होंने क्या करा कि यूपी पुलिस में इकतालीस चार सौ तैतालीस पदों पर बंपर भर्ती होने वाली है। अब इन्होंने ये डाल दिया। अब बच्चे बार बार स्क्रीनशॉट और ये लिंक देके भैया मुझे परेशान कर दिया। मैं बोला छब्बीस तीन सौ बयासी का जब टेंडर निकला हुआ है तो इकतालीस चार सौ तैतालीस का मतलब क्या है? अब जब तुम इस इकतालीस चार सौ तैतालीस को समझोगे तो गणित क्या है? गणित ये है कि एक्चुअल में साथी में इन्होंने ये बताया कि अभी तक इन्होंने और कितने भर्ती किए हैं, तो इन्होंने ना टोटल जोड़ा, क्या जोड़ा कि एसआई की अभी नौ हजार पांच सौ चौंतीस का रिजल्ट आ रहा है। अभी इन्होंने जो बाकी रेडियो ऑपरेटर आदि होते हैं इसके लगभग ढाई हजार पद निकाले हैं।
तो ये ढाई हजार और साढ़े नौ हजार जोड़ेंगे तो लगभग आप ये देखोगे कि बारह हजार तो ये हो गई, छब्बीस हजार ये आ रही है, छब्बीस और बारह कितनी होगी, चौंतीस। फिर इन्होंने, आप यूपी पीआरपीबी की वेबसाइट पर जाओगे तो आपको यहां पर एक सिस्टम दिखेगा, मैं वो सिस्टम आपको दिखा रहा हूं, ये वाला, ये वाला जो एक इन्होंने निकाला था ग्यारह फरवरी को। इसमें यह था कि जब से एक अप्रैल दो हज़ार सत्रह योगी जी की सरकार आई थी, उससे इन्होंने क्या-क्या किया है, कौन-कौन सी भर्तियां कंप्लीट की हैं। तो इन्होंने ये वाला बताया कि भाई देखो ये भर्ती प्रक्रिया संपन्न हो चुकी है यूपीएसआई की। ये जो उपनिरीक्षक के तेरह सौ उनतीस पद थे, गोपनीय वाली जो थी, ये रेडियो सहायक के चौबीस सौ तीस जो पद हैं, इनका विज्ञापन आएगा। कंप्यूटर ऑपरेटर ग्रेड ए, इसकी कार्यदायी संस्था कंप्यूटर ऑपरेटर की छह सौ तिरानवे, इसके लिए कंपनी का चयन हो चुका है, टेंडर पास हो चुका है, अग्रिम कार्यवाही किसी भी दिन इसके फॉर्म आ सकते हैं, कंप्यूटर ऑपरेटर ग्रेड ए। फिर बोला कंप्यूटर प्रोग्रामर, इसकी कार्यवाही चल रही है, इसके टेंडर की कार्यवाही चल रही है छब्बीस तीन सौ बयासी की। लिपिक लेखा गोपनीय संवर्ग भर्ती और उपनिरीक्षक नागरिक पुलिस की सीधी भर्ती, आठ सौ उनतीस ये एसआई के पद आएंगे। देखो ये सुन लो मेरी बात, आठ सौ उनतीस जो आएंगे एसआई के पद आएंगे, आठ सौ उनतीस यूपीएसआई, उपनिरीक्षक का मतलब होता है यूपीएसआई सिविल पुलिस, इसकी कार्यवाही प्रचलित है। अच्छे से सुन लो कौन कौन से, ये कार्यवाही प्रचलित है, ये गोपनीय सहायक की कार्यवाही प्रचलित है, इसके टेंडर की कार्यवाही, प्रोग्रामर भर्ती की कार्यवाही, मतलब अगली बार अब जो टेंडर होगा यूपीएसआई के लिए लॉन्च होगा। कंप्यूटर ऑपरेटर ग्रेड की संस्था का चयन हो चुका है, इसमें साथ ही विज्ञप्ति आ चुकी है, मतलब संस्था चुनी जा चुकी है, तभी तो फॉर्म भरे गए। और ये तेरह सौ उनतीस का इसका भी, इसकी आपकी डीबीपीएसटी चल रही है। और इधर आप देखोगे नौ हजार पांच सौ चौंतीस का रिजल्ट आने वाला है। कार्यवाही इसकी जो अलग-अलग जनपद में जहां जहां मंडल में डीबीपीएसटी होनी है यूपीएसआई की, वो कमेटी बन चुकी है। उसमें क्या होता है, पूरी कमेटी बनती है जो डीबीपीएसटी कराते हैं, डॉक्यूमेंट का वेरिफिकेशन और फिजिकल स्टैंडर्ड टेस्ट, जिसमें पुरुषों की छाती और लंबाई मापी जाती है और महिलाओं की केवल लंबाई मापी जाती है, नापतोल जिसे कहते हैं। तो नापतोल और डॉक्यूमेंट वेरिफिकेशन होकर फिर अपलोड कर दिया जाता है। एक हफ्ते के अंदर दौड़ का एडमिट कार्ड आ जाता है, एक हफ्ते के अंदर दौड़ हो जाती है, फिर दौड़ होती है, फिर उसके बाद में लास्ट मेरिट के लिए रुके रहते हैं। अभी जो रिजल्ट आएगा उसमें केवल इतना आएगा कि किसने अगले डीबीपीएसटी के लिए क्वालिफाई किया है, किसने डीबीपीएसटी के लिए क्वालिफाई नहीं किया है। आप जब इन्हें इन सबको जोड़ोगे तो आपको दिखेगा कि ये इकतालीस हजार चार सौ तैंतालीस बैठ रही है। कितनी बैठ रही है? इकतालीस चार सौ तैंतालीस। तो इकतालीस चार सौ तैंतालीस केवल ये कांस्टेबल के पद नहीं है, कांस्टेबल के तो इनमें छब्बीस हजार तीन सौ बयासी है। ये कुछ वैकेंसी और आ रही है, जैसे भी कंप्यूटर ऑपरेटर इन सब का, हेड ऑपरेटर इन सब का हो चुका है। तो छब्बीस हजार तीन सौ बयासी का पंद्रह मार्च, ठीक है भाई। कंप्यूटर प्रोग्रामर की वैकेंसी आएगी, grey computer operator grade A की वैकेंसी आएगी, इसके फॉर्म चौबीस सौ तीस ये भर चुके हैं, इसकी कार्यवाही चल रही है, इसका रिजल्ट आएगा। और ये आठ सौ उनतीस पद जो आएंगे ये यूपीएसआई के आएंगे। आठ सौ उनतीस पद के करीब किसके आएंगे? ये उप निरीक्षक। ये तो बाकी तो अलग हटी गई, ये तो थी कि जो ये जो कार्यवाही जिन पर चल रही है, समझ रहे मेरी बात, ये तो इकतालीस चार सौ तैतालीस पे कार्यवाही चल रही है। फिर इन्होंने एक और सिस्टम दिया था कि भाई ये हमने अभी तक पूरी करा दी है, जिसमें एक हजार तीन एसआई न्यायालय के आदेश पर, पांच हजार चार सौ अठानवे फायरमैन वाले, दो हजार चार सौ छियासी मेरी वाली भर्ती एसआई की, पच्चीस कुशल खिलाड़ी वाला, इकतालीस पांच सौ बीस, उनचास पांच सौ अड़सठ कांस्टेबल, एक सौ इकहत्तर लिपिक लेखा गोपनीय विभाग, कंप्यूटर ऑपरेटर छह सौ सड़सठ, पुरुष जेल वार्डर महिला पांच हजार आठ सौ पांच और मृतक आश्रित के दो हजार सात सौ चौदह पद एक लाख चौवालीस हजार एक सौ चौरानवे ये हम लोग दे चुके हैं। और कितने पदों पर कार्यवाही प्रचलित है? इकतालीस चार सौ तैतालीस पदों पर कार्यवाही प्रचलित है, जिनमें से छब्बीस हजार तीन सौ बयासी पद केवल बारहवीं होनी चाहिए आपके पास, और जो इसके मानक है फिजिकल के, हाइट और आपकी जो एज है वो होनी चाहिए। उसके अतिरिक्त इन्होंने आपसे किसी और चीज की वो बात नहीं कही थी। और बाकी सब में थोड़ी थोड़ी जो क्वालिफिकेशन है वो हल्की सी क्वालिफिकेशन चेंज हो जाती है। तो अब जो वैकेंसी है छब्बीस तीन सौ बयासी पे सबकी नजर है। कार्यशाला कर्मचारी, ऑपरेटर वाले भी हजारों लोगों ने फॉर्म भरे हैं, बहुत ज्यादा फॉर्म भरे गए हैं, चाहे वैकेंसी चौबीस सौ हो, बस फॉर्म बहुत ज्यादा भरे गए हैं। ये देखना लिपिक की, लिपिक होते हैं क्लर्क वाली, इसमें तुम देखना कितने सारे फॉर्म भरे जाएंगे। इधर तुम देखोगे कंप्यूटर और प्रोग्रामर वगैरह में भी बहुत सारे फॉर्म भरे जाते हैं। और इसमें तो आप जानते हो कि छब्बीस तीन सौ बयासी जो है इसमें लगभग बीस लाख के करीब फॉर्म की बात ये गवर्नमेंट ने कही है कि बीस लाख के करीब जो है वो ये फॉर्म भरने की उम्मीद है। पंद्रह मार्च इसका क्या था? पंद्रह मार्च साथी इसका डेट थी टेंडर की, और अगर टेंडर की डेट पंद्रह मार्च हो जाती है तो चाहे कितना भी लेट क्यों ना हो, अप्रैल की आपके फॉर्म आ जाएंगे।
इतने दिन गवर्नमेंट उस संस्था को लगती है अपनी वेबसाइट वगैरह बनाने के, और इतने दिन में वो अपनी वेबसाइट बना के कर देती है। एज आप सभी जानते हैं, एज जो काउंट होती है वो एज काउंट होती है जिस साल भी भर्ती आती है। 1 जुलाई 2022 को एज काउंट होगी, 1/7/2022 को एज काउंट होगी। जनरल की 18 से 22, क्या पता योगी जी 1-2 साल की छूट दे दें। लड़कियों के लिए 18 से 25, एक आध साल की छूट मिल गई तो 18 से 23 या 18 से 26। बाकी S C S T OBC के लिए 5-5 साल की इसमें क्या मिल जाती है, छूट मिल जाती है। समझ रहे हैं मेरी बात? बाकी आप ये भी जानते हैं कि अगर आप मेल हैं तो 168 और फीमेल है तो एक सौ बासठ सेंटीमीटर।